नमस्कार आप देख रहे हैं अपनी डपली अपना राग में हुआ आपके साथ शीनम शर्मा अकाश अनन को बसपा ने फिर से नैशनल कॉडिनेटर बना दिया है मायवती ने फिर से उन्हें इसकी जिम्मेदारी स्वाप दी है कल ही मायवती ने आकाश को उत्राखन उप्चुनाव के लिए स्टार प्रचारक बनाया था और आज ये जिम्मेदारी उन्हें वापस दे दी गई है आपको बता दे लोकसभा चुनाव के दौरान मायवती ने आकाश अनन को नेशनल कॉडिनेटर के पच से हटाया था साथी बीएसपी सभी विधान सभा उप्चुनाव लड़ेगी लोकसभा चुनाव पर बीएसपी की समिक्ष्वा बैठक में ये फैसला किया गया करी तीन घंटे तक चली उस बैठक में मायवती उनके भाई अननद कुमार और भतिजी आकाश अननद मौझूद रहे आकाश अनन्द पर मायवती ने साथ मही को कारवाई की थी, सवाल यही कि आखिरकार आकाश अनन्द को मायवती ने हटाया क्यों था? इसके पीछे वजह आकाश अनन्द के आकरामक तेवर को माला गया था। दिरसल 28 अप्रेल को सीतापुर की रैली में आकाश अनन्द ने आपत्यु जनक बयान दिया था और सीतापुर की रैली के बाद मायवती ने कारवाई की, पहले 1 माई को और अया और हमीरपूर की रैली रद की गई, फिर आकाश अनन्द को पार्टी से साइड लाइन किया गया उत्राधिकारी और नेशनल कॉजिनेटर पद से भी हचा दिया गया अक्रामक तेवरों से लोग प्रिय हुए थे आकाश लेकिन अपत्ति जरग बयान पर चुनाव आयोग ने नोटिस भेचा था अब आपको बताते हैं कि लंदन से MBA की पढ़ाई करने वाले आकाश अनंद की राजनिती में कैसे अंट्री हुई साल 2017 में मायवती ने उन्हें लांच किया 2019 में BSP में आपचारिक तोर पर शामिल हुए 2019 लोग सभाचुनाव में स्टार प्राचारक रहे और BSP के नैशनल कॉडिनेटर बने दिसम्बर 2023 को मायवती ने उत्तराधिकारी बनाया और 2024 लोग सभाचुनाव में भी स्टार प्राचारक बने चलिए लक्नव से अलाओदीन अयूब अबारसत लाइक जोड़ चुके हमारे सहयोगी अलाओदीन पहले अकाश अरंद को हटा दिया गया पार्टिक से साइलाइन किया गया फिर नैशनल कॉडिनेटर का पद वापस ले लिया गया अब दोबारा से वो पूरी जिम्मधारी उन्हें वापस से दे दी गई है स्टार प्रचारक भी बना दिया गया उतराखन उप्चुनाप के लिए और नैशनल कॉडिनेटर भी कह सकते हैं कि एक रणनिती के तहट आगे बढ़ रखी है बसपा क्योंकि माना ये जा रहा था कि बसपा की कुछ कारे करता नाखुश है अकाश अनन्द को हटाई जाने के बाद अजिया बिल्कुल जो युवा वर्ग था बहुजन समाई पार्टी का वो लगातार इस बात की मांग कर रहा था कि आकाश अनन्द को उनकी जिम्मेदारिया मिलनी चाहिए खासता और से तब जब लोगसभा इलेक्शन उनकी उम्मीद के हिसाब से बहतर नहीं रहा उत्रप्रदेश की 80 लोगसभा सीटों में उनको शूंड सीट मिली वहीं दूसी तरफ 8 फीसद 10 फीसद से भी नीशी चला गया और बहुजन समाई पार्टी के फार्म होने के कई दश्कों के बाद ऐसा देखने की मिला जब बहुजन समाई पार्टी का 8 फीसद इतना कम रहा तो ऐसे में चैयो BS4 की बात करने या नेशनल कॉडियेटर्स की बात करें या अंदर जो राय देने वाले लोग हैं उन तमाम लोगों ने साफ तोर से मायवती जी को कहा कि अगर सिम्मेदार या आकाशान को दी जाए तो जादा बहतर परड़ाम आ सकते हैं तो ऐसे में डेड़ महीनों के अंदर ही अपने फैसले से पीछे हटने का मतलब साफ तोर से है कि इंटर्नल दबाव बहुत जादा रहा होगा क्योंगि आम तोर से देखे तो मायवती का जो राजनेतिक जीवन है उसमें वो फैसले से पलटने के लिए नहीं जाने जाती है बलकि फैसला लेने के लिए जाने जाती है उत्तर प्रदेश की चार बार मुखमंद्री रही है और अपने फैसलों के लिए हो जाने जाती है आजरे लेड़ी भी लोग उनको कहते रहे हैं तो ऐसे में डेड़ महीनों को अंदर ही इस पॉलिटिकल फैसले से राज्यतिक फै बना दिया गया है और साब तोर से आज की बैटक में ग्यारा बजी हो आई आकाश आनंद ने उनके पैर चुए उन्होंने उनके सर पर हाथ रखकर उनको आशिरवात दिया तब इससे लगने लगा था कि उनकी जिम्मेदारी आज बढ़ने वाली है लेकि अंताजा इभी ल लोग जिस तरह साब नजर आए उसके बाद इससाबतों से मतलब निकाले जाने लगा है कि बहुजन समाज पार्टी खुद के फैसले से पीछे हटते हुए नए फैसले के हाथ नए रंग रूप नए रोगन अपनी पार्टी में भरने के लिए नए कवायदे करेंगा क्यों कि आप उत्राखंड, महरास्त्रा, नई दिल्ली, पंजाब, हरियाना यहां सब जगों से बिहार से भी लोग आये हुए थे तो ऐसे में तमाम लोग के सामने संदेश देने के पीछे मकसद यही था कि एक मकसद लिया जाए और एक बार फिर से शुरुआत की जाए जैसा कि अभी आप जिक्र भी कर रही थी कि बाई एलक्शन्स लड़ने का फैसला भी कर लिया है जो है बहुझे समाज पार्टी ने उत्तरा खरंड में भी उत्तर प्रदेश में भी तो इसके बाद इस साब तो से आप मान के चले कि अब उनकी आक्टिविटी बढ़ेगी चुनाओ शोचल मीडिया पर उनकी पीजेस बहुत ज़्यादा एक्टिव थे चाहिए इंस्साग्राम की बात करें एक्स की बात करें या फिर फेस्बुक की बात कर लें वो खुद को यूटूब से भी जोड़ करके देख रहे थे क्योंकि जिसरे शोचल मीडिया ने पिछले दस साल को आई बदला है चीक है बहुत शुक्रिया विस्तार से अपने जानकारी दी मायवती ने आज जहां आकाश अनंद को नेशनल कॉडिनीटर पत की जिम्मेदारी सौपती है वही शनिवार को अकाश अनंद को उत्तराखन उप चुनाव के लिए स्टार्ट पिछारक की जिम् लोग सभा चुनाव की दोरान पार्टी से साइडलाइन किये गए आकाश अनंद को मायवती ने फिर बड़ी जिम्मेदारी दी है मायवती ने उत्तराखन में विधान सभा उप चुनाव के लिए आकाश अनंद को इस्टार प्रचारक बनाया है उत्तराखन की दो सीट मंगलोर और बद्रिनाथ सीट पर चुनाव के लिए प्रचार करेंगे आकाश अनंद पर मायवती ने साथ माई को करवाई की थी सवाल ये है कि आखिर आकाश अनंद को मायवती ने हटाया क्यों था इसके पीछे की वज़ा आकाश अनंद के आकरामक तेवर को माना गया था दरसल 28 अप्रेल को सीटापूर की रैली में आकाश अनंद ने आपत्ती जनक बयान दिया था सीटापूर रैली के बाद मायवती ने कारवाई की पहले एक माई को औरईया और हमीरपूर की रैली रद की गई फिर आकाश अनंद को पार्टी से साइट किया गया उत्रा अधिकारी और नैशनल कॉडिनेटर पस से हटाये गया आकरामक तेवरों से लोग प्रिय हुए थे आकाश अनंद अपत्ति जनक बयान पर चुनावायोग ने नोटिस भेजा था जिस समय मायवती ने आकाश अनंद पर कारवाई की थी उस समय मायवती ने क्या कहकर उन्हें हटाया था ये भी बताते हैं बियस्पी बाबा साहिब के समान और समाजिक परिवर्तन का मुव्मेंट है पूर्ण परिपक्व होने तक आकाश को दोनों जिम्मेदारियों से अलग किया जाता है सीतापूर में आकाश अनंद के भड़काओ बयान के बाद उन पर केस दर्ज हुआ था पार्टी ने आकाश अनंद पर एक्शन लिया था भड़काओ बयान पर चुनाव आयोग ने नोटिस दिया था आकाश के खिलाफ मुकदमा भी दर्ज हुआ था पार्टी के तीन प्रत्याशियों को भी नामजद किया गया था नई पीड़ी के तौर पर पार्टी में एहम पदों पर बैठाए गए आकाश अनंद की शुरुवात अच्छी नहीं रही महज पांच महिने में ही मायावती ने उनसे नैशनल कॉडिनेटर पत के साथ अपना उत्राधिकारी होने की जिम्मेदारी भी वापस ले ली थी लेकिन अब उत्राखंड में हो रहे उप्चनाओं में इस्टार प्रचारक बना कर दोबारा वापसी करवाई है इस्टार प्रचारकों के लिस्ट में मायावती के बाद आकाश अनंद को रखा गया है करीब देड़ महिने बाद आकाश की पार्टी में वापसी हो रही है उत्राखंड की मंगलोर और बत्रिनाज सीट पर प्रत्याशियों के लिए प्रचार करते नजर आएंगे लोग सभा चुनाओं के दौरान आकाश अनंद अपने भाशनों के लिए काफी चर्चा में आये थे उनके भाशन को लेकर केज भी दर्जुआ था जिसके बाद मायावती ने उन पर एक्शन भी लिया था इसे उनके राजनीते करियर के लिए एक जटके के रूप में देखा जा रहा था लेकिन अब आकाश आना देख बार फिर सक्रिये राजनीती में वापसी करते देख रहे हैं